उत्तर प्रदेश के गौतम बुद्धनगर जिले की दादरी तहसील में एक गाव है बढ़ा पुरा यहीं पर रहता है रविंद्र भाटी का परिवार ब्रहम सिंग भाटी के तीन बेटों में रविंद्र भाटी मंजले थे उनके दोनों भाई भी इसी गाव में अपने परिवार के साथ आसपास ही रहते हैं रविंद्र के परिवार में पतनी राकेश भाटी के अलावा तीन बच्चे थे दो बेटे वर एक बेटी सबसे बड़ी बेटी है पायल भाटी उससे छोटे दो बेटे हैं अरुन और अजय पायल ने बिये तक की पढ़ाई की थी बड़े बेटे अरुन की शादी दादरी की रहने वाली स्वाती से हो चुकी है छोटा बेटा अजय भाटी अभी अविवाहित है रविंद्र भाटी खेती बाड़ी करके परिवार की गुजरुटसर करते थे दोनों बेटे भी खेती के काम में उनका हाथ बढ़ाते थे बेटी अभी शादी नहीं करना चाहती थी इसलिए कई अच्छे रिष्टे आने के बावजूद भी वह बेटी के हाथ पीले नहीं कर सके इसकी एक वजह ये भी थी कि दो साल पहले उन्होंने बड़े बेटे अरुन की शादी की थी शादी के कुछ समय बाद से ही उसका अपनी पत्नी स्वाती से विवाद रहने लगा उसके बाद स्वाती पती का घर छोड़ कर मायके चली गई बात इतनी बढ़ गई की थाने चौकी में शिकायतों के बाद पत्नी से दहेच की मांग वह उसके उत्पीधन के आरोप में आये दिन रविंद्र भाटी उनकी पत्नी वह बेटे बेटियों को थाने के चक्कर लगाने पड़ गए इसी परेशानी से आजिज होकर जून 2022 में एक दिन रविंद्र भाटी वह उनकी पत्नी राकेश भाटी ने जहर खाकर अपनी जान दे दी हस्ते खेलते परिवार में अचानक मातम चा गया बड़ी बहन होने के कारण पायल के उपर ही दोनों भाईयों की देखभाल और उनके खानपान की जिम्मेदारी आ गई कुछ वक्त गुज्रा तो दादा ब्रहमस सिंग और चाचाताओ को जवान होती पायल की चिंता सताने लगी सब ने सोचा कि कोई अच्छा लड़का देख कर उसकी शादी कर देंगे तो बाद में भाईयों की जिदंगी किसी तरह पट्री पर आ जाएगी इसलिए पायल के लिए बिरादरी में अच्छे लड़के देखे जाने लगे रविंद्र और उनकी पत्नी की मौत के बाद परिवार की जिंदगी की गाड़ी पट्री पर लोट ही रही थी की एक और हाथसे ने परिवार को तोड़ कर रख दिया 13 नवंबर 2022 को सुबह दादरी पुलिस को सूचना मिली की बढ़पुरा गाउं में एक लड़की की लाश उसके घर के अंदर मिली है पुलिस जब गाउं में पहुंची तो पता चला की लाश रविंद्र भाटी की एकलोती बेटी पायल भाटी की है हालांकि लाश का चेहरा इतनी बुरी तरह जल चुका था कि उसे पहचानना मुश्किल ही नहीं नामुम्किन था गरदन भी बुरी तरह जली हुई थी जबकि हाथ की कलाई पर किसी धारदार हतियार से काटे जाने के बाद ज्यादा खून बहने के कारण उसकी मौत हो गई थी ऐसा लगता था कि किसी हाथ से के कारण उसका चेहरा जलने से क्षत्विक्षत हुआ था क्यूंकि लाश घर के अंदर ही मिली थी और शव के उपर का पड़े भी वही थे जिन्हें पायल रात को पहन कर सोई थी इसलिए परिवार को पुलिस से ये बताने में कोई संकोच नहीं हुआ कि मरने वाली पायल थी पायल की मौत कैसे हुई और जब वो खुद कुशी कर रही थी तो परिवार में किसी को पता क्यूं नहीं चला, परिवार वालों से जब पुलिस ने ये वाजिब सवाल किया तो इसका उत्तर भी पायल के भायों ने बड़े वाजिब तरीके से ही दिया उन्होंने बताया कि 12 नवंबर की रात को वे करीब 9 बजे खाना खाकर सोए तो जल्दी गहली नीम की आगोश में समा गए उन्होंने बताया कि ऐसा लगा कि वे महीनों से सोए नहीं है सुबह उठे तो देखा कि पायल अपने कमरे में बिस्तर के पास जमीन पर मृत पड़ी थी उसका चहरा बुरी तरह जला हुआ था और हाथ की नस धारदार हथियार से कटी थी जिससे निकलने वाले खून का सेलाब आसपास फैल चुका था बिस्तर पर ही पायल की हैंड राइटिंग में लिखा हुआ एक पत्र पड़ा था जो उसने शायद मरने से पहले लिखा था पुलिस ने भाईयों से वह पत्र लेकर पड़ा तो पायल के खुद कुशी करने की वज़े भी साफ हो गई सुसाइड नोट में पायल ने लिखा था आज पूरी बनाते समय मेरा चेहरा कड़ाही का गर्म तेल छलिकने के कारण बुरी तरह जुलस देया मेरा चेहरा इतना विकृत हो गया कि अब समाज में मुझे कोई पसंद नहीं करेगा मेरे माता पिता ने करज के बोज के कारण पहले ही अपनी जान दे दी थी ऐसी हालत में मैं अपने भाईयों पर बोज नहीं बनना चाहती इस वज़े से मैं अपने हाथ की नस काट कर अपनी जान दे रही हूँ अपने परिवार के सभी लोगों से मैं इसके लिए माफी चाहती हूँ जला हुआ चेहरा, हाथ की कटी हुई नस और परिवार वालों का ये कहना है कि जो शब मिला है वो पायल का ही है इससे शक की गुजाइश नहीं थी लिहाजा दादरी पुलिस ने आत्महत्या का मामला दर्ज करके पायल के शव का पोस्ट माटम कराया और उसे घरवालों को सौप दिया घरवालों ने उसी दिन पायल के शव का अंतिम संसकार कर दिया 21 नवंबर को 13 वी की रस्म भी कर दी गई इस दोरान पूरे गाउं में एक ही बात की चर्चा होती रही की ऐसी कौनसी बुरी दशा थी की छे महीने के भीतर ही भाटी परिवार में तीन लोगों ने मौत को गले लगा लिया लेकिन कहते हैं कि वक्त का मरहम बड़े से बड़े जख्म को भर देता है वक्त फिर तेजी से बीटने लगा जिस वक्त दादरी थाना क्षेत्र के बढ़पुरा गाउं में ये हादसा हो रहा था उसी दिन बिसरक थाना क्षेत्र के सूरजपुर से एक योवती हिमा चौदरी अचानक रहस्यमे धंग से लापता हो गई थी दरसल 15 नवंबर की सुबह सूरजपुर के सुनारों वाली गली में रहने वाली मुम्तेश चौदरी नाम की महिला ने बिसरक थाने में पहुंच कर एसे चोव उपेंद्र कुमार से मुलाकात की और उन्हें शिकायत दी कि उसकी छोटी बहन हिमा चौदरी उसके पास रहती थी और गौर सिटी माल के वेन हुसेन मॉल में काम करती थी वह 12 नवंबर से लापता है मुम्तेश ने बताया कि उसकी बहन हिमा ने शाम को उसे फोन करके बताया था कि वह एक सहेली के घर बर्तडे में जा रही है, रात को घर नहीं आएगी लेकिन अगले दिन जब मुम्तेश ने हिमा को फोन किया, तो उसका फोन बंद मिला कई बार प्रयास करने पर भी जब हेमा से संपर्क नहीं हो सका तो मुम्तेश ने उसके शोरूम में फोन किया वहां से पता चला कि वो तो उस रोज काम पर पहुँची ही नहीं 12 नवंबर की शाम को जाने के बाद उसने फोन करके भी ये नहीं बताया कि वो अगले दिन काम पर नहीं आएगी मुम्तेश को ये भी नहीं पता था कि हेमा किस सहेली के घर गई है उसने हेमा के सभी पहचान वालों को फोन करके उसकी खेरक बर जानने का प्रयास किये लेकिन कहीं से कोई सुराग नहीं मिला थकहार कर मुम्तेश ने 15 नवंबर को बिसरक थाने में हेमा की गुमशुदगी रिपोर्ट दर्ज करा दी S.H.O. उपेंद्र कुमार ने हेमा की गुमशुदगी का मामला दर्ज करवा कर S.I.E. उपेंद्र को जांच सौंप दी S.I.E. उपेंद्र ने गुमशुदगी के मामले में की जाने वाली आपचारिकताओं को पूरा करने के बाद उस शोरूम में जा कर पूछ ताच की जहां हेमा काम करती थी वहां पता चला की शाम को वह निकल गई थी उसके बाद उसने कोई संपर्प नहीं किया दिक्कत ये थी कि हेमा का फोन लगातार बंद आ रहा था हेमलता चौदरी मूल रूप से मत्वरा जिले की रहने वाली थी शादी हो चुकी थी लेकिन एक बच्चा होने के बाद पती ने उसे गलत चालचलन का आरोप लगा कर बिना बच्चे के घर से निकाल दिया था पती से अलग होने के बाद बेसहारा हुई हेमलता सूरचपुर इलाके में सोनारों वाली गली में बड़ी बहन मुम्तेश के पास आ गई जो वहाँ अपने परिवार के साथ रहती थी गुजरब सर के लिए हेमा कुछ महीना पहले ब्रेटर नौइडा के गौर सिटी मॉल के वेन हुसेंट शोरूम में सेलसर गरल की नौकरी करने लगी इधर एसाई उपेंड ने जब गुमशुदगी की जांच को आगे बढ़ाते हुए हेमा के फोन की काल डिटेल्स निकलवाए तो पता चला कि उसके फोन की आखिरी लोकेशन बदपुरा गाव में रविंद्र भाटी के घर पर थी काल डिटेल्स की जांच से ये भी पता चला कि उसकी आखिरी बातचीत जिस नंबब पर हुई थी वह नंबब बुलन शहर में रहने वाले किसी अजय ठाकुर का था अजय ठाकुर की लोकेशन भी उस वक्त बडपुरा में वहीं पाई गई जहां हिमलता के फोन की थी एसाई उपेंद सबसे पहले बडपुरा में रविंद्र भाटी के घर पहुँचे वहां पहुचने के बाद पता चला कि 12 नवंबर की रात तो परिवार की बेटी पायल ने खुद कुशी कर ली थी एसाई उपेंद समझ नहीं पा रहे थे कि आखिर हिमलता इतनी दूर वहां किस से मिलने आई थी क्योंकि पायल के दोनों भाई भी इस बात से इंकार कर चुके थे कि वो हिमा को जानते हैं पायल के परिवार वा गाव वालों के बयानों की तस्दीक करने के लिए जब एसाई उपेंदर दादरी थाने गए तो वहां ये बात साफ हो गई कि पायल ने वाकई खुद कुशी की थी दादरी पुलिस ने उन्हें पायल की लाश के फोटो भी दिखाए जिसमें उसका चेहरा वगर्दन बुरी तरह जलकर वीभत्स हो गए थे उसे देख कर कोई पहचान ही नहीं सकता था कि लाश किस लड़की की है एसाई उपेंदर अजय थाकुर की तलाश में बुलंद शहर पहुँचे अजय थाकुर मूरूप से बुलंद शहर में सिकंदराबाद के महेपा जागीर गाव का रहने वाला था अजय थाकुर खेती बाड़ी करता था भरपूरे संयोक्त परिवार के युवक अजय थाकुर के परिवार में माता पिता और भाईबहनों के अलावा पतनी सुमन और पांचवत तीन साल के दो बेटे थे परिवार वालों से एसाई उपेंद ने जब अजय के बारे में पूछा तो पता चला कि अजय भी 12 नवंबर 2022 से ही लापता है वह 12 नवंबर को घर से नौइदा जाने की बात कहकर बाइक से निकला था उसके बाद से घर नहीं लोटा इतना ही नहीं उसके फोन जब जब काल की गई तो बंद मिला अजय के लापता होने पर घर वालों ने उसकी हत्या की आशन का जताते हुए सिकंदराबाद थाने में 14 नवंबर 2022 को उसकी गुमशुदगी दर्ज करा दी थी एसाई उपेंदर ने जब सिकंदराबाद थाने जाकर इस बात की तस्दीक की तो अजय ठाकुर के परिवार की बात सही पाई गई इसके बाद तो एसाई उपेंदर के लिए हिमा चौदरी की गुमशुदगी एक रहस्य भरी फिल्म बंग गई क्योंकि हिमा तक पहुँचने के जिस संपर्क सूत्र तक पुलिस पहुँच रही थी पता चलता की या तो उसकी मौत हो चुकी है या वो लापता है 26 नवंबर को बिसरक थाने के एसेचो का तबादला हो गया और नए एसेचो के रूप में इंस्पेक्टर अनिल राजपूत ने थाने का कार्यभार संभाला उन्होंने जब थाने में लंबित विवेचनाओं की जानकारी ली तो एसाई उपेंद्र के पास हेमा चौदरी की गुमशुदगी के बारे में पता चला मामला बेहत दिल्चस्प था एसेचो अनिल राजपूत ने एसाई उपेंद्र की मदद के लिए कांस्टेबल राजीव कुमार अनिल कुमार, शिवांक धालिया, सर्विंद्र कुमार और महिला कांस्टेबल ज्योती की टीम बना दी साथ ही टीम को हेमा चौदरी के अलावा अजय ठाकुर और पायल भाटी के मोबाइल फोन नंबरों की काल डिटेल्स निकलवाने और अजय ठाकुर के फोन को सविलांस पर लगवाने का आदेश दिया इसका सुखत परिनाम जल्द ही सामने आया पायल, हेमा और अजय पाल की काल डिटेल्स खंगालने के बाद सामने आया कि अजय और पायल कई महीनों से एक दूसरे को जानते थे दोनों के बीच कई बार लंबी-लंबी बातचीत होती थी पिछले कुछ दिनों से अजय हेमा से भी उसके फोन पर बातचीत कर रहा था इतना ही नहीं, 12 नवंबर की रात पायल, हेमा और अजय की लोकेशन एक साथ होना इस बात का साफ इशारा था कि एक मौत और दो गुमशुदगी का आपस में कोई न कोई संबंध जरूर है क्योंकि तीन लोग जिन में दो महिलाएं थी, एक रात को साथ थे इन में से एक महिला खुद कुशी कर लेती है, उसकी भी पहचान नहीं होती, पहचान भी परिवार द्वारा कपडों से की जाती है इसके बाद बाकी दो लोग लापता पाये जाते हैं, ये सारे संयोग कई सवाल खड़े कर रहे थे काल डिटेल्स और सविलांस की मदद से, पुलिस को जल्द ही इस बात का पता चल गया कि अजय का फोन कभी स्विच्ट आफ हो जाता है तो कभी काम करने लगता है 12 नवंबर 2022 के बाद जब भी अजय का मोबाइल फोन इस्तेमाल हुआ, उससे कुछ खास नंबरों पर ही बात हुई उन में से एक नंबर ऐसा भी था, जो अजय के नाम पर ही रजिस्टर था, लेकिन उसकी लोकेशन भी अजय के पुराने नंबर के साथ ही थी जांच परताल के बाद एसाई उपेंद्र को ये भी पता चला, कि अजय अपने बैंक अकाउंट से नेट बैंकिक के जरिये ट्रांजेक्शन कर रहा है इसका मतलब साफ था कि वो सही स्लामत है, लेकिन हेमलता के बारे में जानने के लिए पुलिस का अजय तक पहुचना जरूरी था अजय थाकुर के नंबर पर लगातार सविलांस की मदद से निगाह रखी जाने लगी पुलिस ने अजय थाकुर के घर से उसका फोटो वर अन्य जानकारियां हासिल कर ली थी इंस्पेक्टर अनिल राजपूथ को पहली दिसंबर 2022 की दोपहर इसाई उपेंद्र कुमार ने बताया कि अजय पाल शाम को चार मूर्ती गोल चक्कर के पास किसी से मिलने के लिए आने वाला है सूचना चून की सविलांस की मदद से और एक ऐसे व्यक्ति के जरिये मिली थी जो अजय थाकुर के लगातार संपर्थ में था इसलिए संदेह की गुंजाइश नहीं थी शाम को चार बजे से ही पुलिस ने उस इलाके में जाल बिच्छा कर घेरा बंदी कर दी जहां अजय थाकुर के आने की सूचना मिली थी पुलिस का टारगेट वो इनसान था जिससे अजय मिलने आने वाला था शाम को आठ बजे इंतजार की घहियां खत्म हुई बाइक पर सवार होकर अजय थाकुर जब अपने परिचित से मिलने पहुँचा तो उसके साथ एक युवती भी थी पुलिस ने दोनों को दबोच लिया अजय थाकुर को पकड़ते ही इंस्पेक्टर अनिल राजपूत का उससे पहला सवाल था हिमलता कहां है? कहां छिपा रखा है उसे? पुलिस के चंगुल में फसते ही अजय के पावों तले से जमीन किसक गई सकपकाय अजय को समझ ही नहीं आया कि वो क्या करे? हकलाते हुए उसने जवाब दिया कौन हिमलता साहब? मैं किसी हिमलता को नहीं जानता तो उसे छिपाऊंगा क्यों? लगता है ये ऐसे नहीं बताएगा थाने ले चलो इसे वहीं इसे सब याद आ जाएगा इंस्पेक्टर राजपूत ने कहा पुलिस दोनों को पकड़ कर बिसरक थाने ले आई तब तक पुलिस को ये पता ही नहीं था कि उसके साथ जो लड़की है वो कौन है? अलबता थाने लाकर जब दोनों की तलाशी ली गई तो पुलिस को अजय थाकूर की जेब से एक मैरेज सर्टिफिकेट मिला जो उस युवती के साथ अजय की अदालत में रजिस्टर्ड हुई मैरेज का था जो उसके साथ थी सर्टिफिकेट पर अजय के साथ युवती का नाम पायल लिखा था मैरेज सर्टिफिकेट देखकर अनिल राजपूत का दिमाग भी घूम गया क्योंकि शादी शुदा अजय थाकूर अपनी पतनी और बच्चों के रहते दूसरी शादी कैसे कर सकता था इंस्पेक्टर राजपूत का दिमाग भूमने की सबसे बड़ी वज़े ये थी कि जिस लड़की से उसने शादी की थी वो पायल थी वही पायल जिसके घर के पास हेमलता और राकेश के फोन की लोकेशन मिली थी जिस रात वह गायब हुई थी सबसे हैरानी की बात ये थी कि पायल की तो मौत हो चुकी थी अगर पायल सही स्लामत है तो उसके घर में जो लड़की मृत पाई गई थी वो कौन थी SHO अनिल राजपूत ने महिला पुलिस के माध्यम से पायल के साथ पुछताच की और उसके परिवार की जानकारी लेकर बदपुरा गाउं से उसके भाईयों वह दादा को बुलवा लिया थाने में आने के बाद जब परिवार ने पायल को जिन्दा देखा तो सब के पावों तले की जमीन खिसक गई धर की जिस बेटी को मृत समझ करवे उसका अंतिम संसकार यहां तक की तेरवी कर चुके थे वो आखिर जिन्दा कैसे हो गई उन्होंने इंस्पेक्टर राजपूत को पायल की खुदकुशी के बारे में सब कुछ बता दिया तो माजरा कुछ-कुछ उनकी समझ में आ गया अजय थाकुर और पायल भाटी से जब सक्ती से पूछताच की गई तो सारी कहानी सामने आ गई पुलिस पूछताच में सामने आया कि पायल भाटी ने कैसे अपने प्रेमी अजय थाकुर के साथ जिन्दगी बिताने और अपने माता-पिता की मौत के जिम्मेदार लोगों से इंतकाम लेने के लिए एक फिल्मी साजश रच कर एक बेगुनाह लड़की का कतल कर दिया इसके बाद उसकी लाश को अपनी पहचान देकर खुद को मरा हुआ साबित कर दिया पायल और अजय ठाकुर से पूछ ताच के बाद इंस्पेक्टर अनिल राजपूत ने एसीपी अरविंद कुमार और एडिशनल डी सीपी साद मिया खान को विस्तार से इस पूरे घटनाक्रम के बारे में बताया वे भी ततकाल थाने पहुँच गए जिस हेमलता की वे गुमशुदा मान कर तलाश की रहे थे उसकी हत्या हो चुकी थी इतना ही नहीं उसके शव का अंतिम संसकार भी हो चुका था लिहाजा सबूतों की तलाश में पुलिस की टीम फोरेंसिक टीम को लेकर पायल के घर पहुची टीम ने उसके पूरे घर के साथ उस कमरे को बारीकी से खंगाला जहां हेमलता की हत्या कर उसे अपने कपड़े पहना दिये थे और उसे खुद कुशी का रंग दे दिया था वारदात को 18 दिन बीच जाने के बाद भी पुलिस को पायल के घर की सीधियों से खून के कुछ सूखे हुए निशान मिल गए जो शायद हेमा के खून के थे पुलिस द्वारा की गई पूछताच में पायल ने बताया की माता-पिता की मौत के बाद वह बुरी तरह तूट गई थी लेकिन कुछ दिन बाद ही उसकी जान पहचान फेस्बुक के जरिये सिकंदराबाद के रहने वाले अजय ठाकुर से हुई पहली ही नजर में अजय उसके दिल को भागया पायल फेस्बुक और इंस्टाग्राम पर दिल तूटने वाली शायरी और ऐसे ही वीडियो बना कर डालती थी जो अजय को बहुत पसंद आते थे फेस्बुक की जान पहचान जल्द ही मुलाकात में बदल गई और मिलते जुलते न जाने कब वो एक दूसरे को दिल दे बैठे पता ही नहीं चला उन्हें अहसास तब हुआ जब दोनों का एक दूसरे के बिना कुछ भी अच्छा नहीं लगता इसके बाद दोनों ने साथ जीने मरने की कस्मे खानी शूरू कर दी अजय शादी शुदा और दो बच्चों का बाप था ये बात उसने पायल को साफ बता दी लेकिन उसने ये भी कहा कि अगर वो उसकी बनने के लिए तैयार है तो वह पतने बच्चे और परिवार सब कुछ छोड़ देगा ऐसा प्यार करने वाला किसी लड़की को मिल जाए तो कौन उससे दूर होना चाहेगा अजय को अपना बनाने के लिए पायल ने अपने भाईयों से जब उसके बारे में बात की तो उन्होंने अपने चाचा, ताओ और दादा से जिक्र किया उन्हें जब पता चला कि पायल एक शादी शुदा लड़के के प्यार में पढ़ गई है तो उन्होंने उसे डांटफट कार कर साफ मना कर दिया कि किसी भी हालत में अजय से उसकी शादी नहीं हो सकती वो उसे भूल जाए दादा ब्रहमस सिंग ने दुनिया देखी थी उन्हें पता था कि जवान लड़की जब एक बार किसी इनसान से दिल लगा बैठती है तो ज़्यादा दिन तक उसके पाउं में बंधन की बैदियां नहीं डाली जा सकती लिहाजा उन्होंने जल्द से जल्द पायल के हाथ पीले करने का मन बना लिया इसके बाद चाचा ताओ और दादा सब मिलकर पायल के लिए लड़का देखने लगे उसके लिए गहने भी तयार करवाय जा रहे थे दिल्ली और दूसरे इलाकों में पायल के लिए लड़के भी देखे जा रहे थे लेकिन पायल तो अजय के साथ रहना चाहती थी पायल के दिल में पहले से ही इस बात की टीस थी कि उसके माता पिता ने जिन लोगों से परेशान होकर खुद कुशी की थी वे आजाद भूम रहे हैं दरसल पायल के परिवार ने जिन लोगों के खिलाफ मुकदमा दर्ज कराया था उन्होंने कोर्ट में जमानत याचिका दाखिल की और तीन आरोपियों को अगरिम जमानत मिल गई थी इधर चाचा तावब दादा ने उसके प्यार को भी उससे दूर रखने की जिद पकड़ ली थी अपने प्यार को हासिल करने और इंतकाम को पूरा करने के लिए पायल के दिमाग में अपराद का कीड़ा कुल बुलाने लगा वह सोचने लगी कि आखिर ऐसा क्या किया जाए किया जाए हमेशा के लिए उसका हो जाए और माता पिता की मौत के जिम्मेदार लोगों को भी वह सजाद दे सके दादरी पुलिस ने पायल के परिवार की शिकायत पर पायल के माता-पिता की मौत में आत्महत्या के लिए प्रेरित करने की धारा में मुकदमा दर्ज किया था जिसमें स्वाती, उसके भाई और दो अन्यलोगों को नामजद कराया गया था लेकिन दादरी पुलिस नामजद किये गए आरोपियों को गिरफतार नहीं कर सकी क्योंकि उनकी गिरफतारी से पहले पायल के माता-पिता की विस्वरा रिपोर्ट की जरूरत थी जो अभी तक नहीं मिली थी इसलिए पायल दुखी थी और माता-पिता की मौत के जिम्मेदार लोगों से खुद ही बदला लेना चाहती थी पायल के दिमाग में अपराद का जो कीडा कुल बुला रहा था उसके तहट उसने एक फिल्मी साजिश रची जिसमें पायल को अपनी जगह किसी दूसरी लड़की का कतल करके उसे अपनी पहचान देकर फरार होना था पायल को यह आइडिया एक टीवी सीरियल से मिला था दरसल कई साल पहले पायल ने एक टीवी सीरियल देखा था जिसमें एक लड़की अपनी शक्ल सूरत और कदकार्थी से मिलती किसी दूसरी लड़की की हत्या कर उसका चेहरा जला देती है ताकि उसकी पहचान ना हो सके बाद में शव के पास कुछ ऐसी चीजें छोड़ देती है जिससे लोग दूसरी लड़की के शव को उसी का समझें बाद में खुद को मरा साबित करने वाली लड़की अपराद की वारदातों को अंजाम देती है इस सीरियल के अलावा भी पायल ने ऐसे कुछ किस से कहानिया पड़े थे जिनमें कोई शक्स किसी दूसरे आदमी की हत्या कर उसे अपनी पहचान दे देता है इसी से प्रेरित होकर पायल ने भी अजय ठाकुर से कहा कि अगर वह उसकी मदद कर दे तो दो काम एक साथ हो सकते हैं वे जिन्दगी भर के लिए साथ हो सकते हैं और वह अपने माता पिता की मौत के जिम्मेदार लोगों से बदला भी ले सकती है अजय ने पूछा कैसे तो पायल ने उसे तरकीब भी बता दी पायल ने कहा कि वो किसी ऐसी लड़की का इंतजाम कर दे जिसकी लंबाई पांच फुट चार इंचों और कदकाठी उससे मिलती होने के साथ फुलिया और बालों की बनावर भी उसके जैसी हो उससे क्या होगा अजय ने पूछा तुम उस लड़की को पटा कर मेरे पास लाओगे और हम उसकी हत्या कर देंगे उस लड़की का चेहरा ऐसा कर देंगे कि उसकी पहचान न हो सके उसे अपने कपड़े पहना कर हम दोनों यहां से भाग जाएंगे उसके बाद हम शादी भी कर लेंगे और मैं अपने दुश्मनों से इंतकाम भी ले लूँगी पायल ने पूरी प्लानिंग अजय को बता दी आइडिया तो एकदम बहतरीन है लेकिन पायल जैसी लड़की मिलेगी कहाँ इस बात पर दिमाग लगाते लगाते अजय ने अपने एक दो दोस्तों से इस बात का जिक्र भी किया अजय का एक दोस्त था नवीन जो गौर सिटी मौल में काम करता था नवीन कुछ रंगीन मिजाज का था कालगल का पेशा करने वाली बहुत सी लड़कियां उसके संपर्क में थी वैसे भी जिस काम के लिए अजय को लड़की चाहिए थी उसके लिए बदनाम लड़की ही उसके साथ चलने के लिए तैयार हो सकती थी अजय ने अपने दोस्त नवीन से कहा कि किसी अच्छी सी लड़की से उसकी भी दोस्ती करवा देता कि वो भी मौजमस्ती कर सके साथ ही उसने कदकार्थी और हुलिये के बारे में भी बता दिया कि कैसी लड़की चाहिए नवीन के पास तो ऐसी लड़कियों की भरमार थी उसने अपने पास मौजूद कई लड़कियों की फोटो अजय को वाटसेप पर भेजी लेकिन कोई भी लड़की ऐसी नहीं थी जिसका हुलिया वह कदकार्थी पायल से मिलती हो आखिर जब उसने हेमा चौदरी की फोटो अजय को भेजी और अजय ने वह फोटो पायल को दिखाई तो उसने एक दमहामी भर दी हेमा का हुलिया ही नहीं का दकार्टी और बालों की बनावट भी पायल जैसी ही थी बस उसके बाद तो इस साज़िश को आगे बढ़ाने का सिलसिला शुरू हो गया पहले अजै ने अपने दोस्त नवीन के जरिये गौर सिटी मौल के वेन हुसेंड शोरूम में काम करने वाली हेमा से मुलाकात की शुरू की एक दो मुलाकातों में अजै ने उस से बस कॉफी शॉप और पिज़ा कानमें बैठ कर बातचीत की और उसके साथ खाना पीना किया इन दो मुलाकातों में ही उसने हेमा को दो बार गिफ्ट देकर उसे पूरी तरह प्रभावित कर लिया दूसरी मुलाकात में तो उसने हेमा को शॉपिग में कुछ कपडों की खरीदारी भी करवा दी इस दोरान बातों ही बातों में उसने हेमा से इस बात की तोह ले ली थी कि अगर वो उसे अपने साथ कहीं चलने को कहे तो वो हिंकार तो नहीं करेगी हेमा आर्थिक परिशानियों में घिरी थी उसने कहा कि वह चल सकती है अगर वो इस बात के लिए उसे पांच हजार रुपे दे तो अजय को पहले से ही इस बात का अंदाजा था लिहाजा उसने जट से हामी भर दी अब उसे भरोसा हो गया कि हेमा उसके साथ आंग बंद करके चल देगी लिहाजा उसने पायल को ये बात बता दी इसके बाद 12 नवंबर 2022 की तारीक तहुई जब अजय को हेमा को लेकर बड़ा पुरा गाउं में पायल के घर जाना था उस दिन अजय ने सुबह ही हेमा को बता दिया कि शाम को उसे उसका दिल बहलाने के लिए साथ चलना होगा हेमा ने शाम को साथ बज़े मिलने की हामी भी भर दी इधर पायल ने अपने घर में तयारी कर ली उसने शाम को जब खाना बनाया तो उसमें प्रेमी के द्वारा लाई गई नीन की बीस गोलिया मिला कर दोनों भाईयों को खाना खिला दिया रात को नौ बजे खाना खाते ही दोनों भाई कुछ देर में गहली नीन सो गए रात को करीब दस बजे अजय अपनी बाईक पर हिमा को साथ लेकर पायल के घर पहुचा हिमा ने उसके बारे में पूछा तो अजय ने उसका परिचय अपनी रिष्टेदार के रूप में कराया पायल ने उसे भी नशे की गोलिया मिला खाना खिलाया लेकिन पायल और अजय ने दूसरा खाना खाया खाना खाने के बाद हिमा पर नीन सवार होने लगी तो दोनों ने मिलकर उसे पायल के कमरे में सुला दिया हेमा की बेहोशी के बाद उन्होंने उसकी हत्या कर दी पहले उसका गला दबाया फिर उसे रसोई में ले जाकर उसके चहरे वगर्दन पर खौलता हुआ सरसों का तेल डाल दिया उसकी मौत आत्महत्या लगे इसलिए कलाई की नस्भी चाकू से काद दी इसके बाद शव को बिस्तर के पास जमीन पर डाल दिया बाद में पायल ने रसोई वकमरे में फैले तेल के धब्बे साफ कर दिये और इस तरह के हालात बना दिये जैसी कहानी वो बनाने वाली थी बाद में उसने सुसाइड नोट के रूप में अपनी आत्महत्या का एक पत्र लिखकर बिस्तर पर रख दिया उसने जिस चहरे के साथ हेमा की गर्दन पर इसलिए खौलता तेल डाल कर जलाया था क्योंकि पायल की गर्दन पर एक ऐसा निशान था जिसे देखने के बाद ये साफ हो जाता की शव पायल का नहीं है इसलिए उस जगह पर उसने तेल डाल दिया जिससे निशान का पता ही न चले पूरे इत्मानीन से हेमलता की मौत को अपनी पहचान दे कर घर से कुछ जेवर, नगदी वा कुछ कपड़े लेकर पायल तड़के अजय ठाकुर के साथ बाइक से फरार हो गई फरार होने के बाद दोनों इधर से उधर छिप कर रहते रहे कुछ रोज बाद उन्होंने बुलंद शहर में भूनी चौराहा के पास भीमा कॉलोनी में किराय का एक कमरा ले लिया और एक साथ रहने लगे उन्होंने इस दोरान बुलंद शहर के काला आम के पास स्थितार या समाज मंदिर में 19 नवंबर 2022 को शादी भी कर ली इस सबसे अंजान पायल के घरवालों ने 13 नवंबर को अंतिम संसकार के बाद 21 नमवबर को पायल की तेरवी भी कर दी थी इस दोरान पायल के कहने पर अजय ने एक तमंचा और दस का अर्तुस खरीद लिये थे ताकि पायल अपने दुश्मनों को मार कर अपना इंतकाम पूरा कर सके दरसल पायल के भाय अरुन की शादी उसकी बुआ का बेटे सुनील ने करवाई थी जो दादरी में रहता है सुनील ने शादी के लिए पायल के पिता रविंद्र भाटी को पांच लाख रुपे उधार दिये थे पायल का मानना था कि फुफेरे भाई सुनील के कारण ही उसके भाई की शादी एक गलत लड़की से हुई थी उसकी भावी की बुआ का बेटा सुनील उसकी भावी स्वाती वभावी के दो भाई कौशंद्र वप गोलू की प्रतारना की वजए से उसके मातापिता ने जान दी है ये चारों न केवल उसके परिवार की बरबादी का कारण थे बलकि सुनील अपनी उधार की रकम के लिए रविंद्र भाटी पर दबाव डालने के साथ बिरादरी में उनकी बदनामी भी कर रहा था इसलिए माम बाप की मौत का जिम्मेदार मान कर पायल इन चारों की हत्या करना चाहती थी पायल सबसे पहले अपनी भावी के भाई गोलू की हत्या करना चाहती थी उसने अज्रे के साथ बाइक से तीन बार उसका पीछा भी किया था लेकिन उन्हें मौका नहीं मिला इसलिए वे उसे मार नहीं सके पायल और अजय अपने चारों टार्गेट की हत्या करने के बाद यूपी छोड़ कर कहीं दूसरी जगह जाकर बसने का प्लान बना चुके थे इसलिए दोनों ने अपनी थुड़ी बहुत पहचान छिपा कर सनातन धर्म मंदिर में जो शादी की उसमें अपने सही नाम लिखवाए जिस दिनवे गिरफतार हुए उस दिनवे मेरट से अपनी इसी शादी का अदालती रिजिस्ट्रेशन सर्टिफिकेट लेकर आ रहे थे पुलिस अगर पायल की मौत हेमलता और अजय ठाकुर की गुमशुदगी को एक साथ जोड़ कर जाच को आगे नहीं बढ़ाती तो इस फिल्मी अपराद की गुत्ती कभी नहीं सुलचती इसे सुझाने में पुलिस को अजय ठाकुर के एक ऐसे दोस्त की मदद भी मिली जो अजय के लगातार संपर्क में था उसी की मदद से पुलिस दोनों को गिरफतार कर सकी फरार होने के बाद पायल अपने फोन में उस दूसरे सिम का इस्तिमाल कर रही थी जो अजय ने पहले से अपने नाम से खरीदा हुआ था ये नमबर उसके घर वालों के पास भी नहीं था पायल की गिरफतारी के बाद पुलिस ने पायल और उसके प्रेमी अजय थाकूर की निशानदेही पर हत्या के इरादे से खरीदे गए तमंचे के अलावा हेमा की नस काटने में प्रयुक्ट चाकू हेमा का फोन भड़ी और उसका बैग बरामत कर लिया है ADCP ताज मिया खान ने हत्या कांट का खुलासा करने वाले SHO अनिल राजपूत की टीम को इनाम देने की घोशना की है विस्तार से पुछ ताज के बाद दोनों आरोपियों को न्यायाले में पेश कर लुक्सर जेल भेज दिया गया कहानी आरोपियों से पुछ ताज पुलिस की जाँच और पीडितों के बयान पर आधारित धन्यवाद